हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? हाँ जी बेटे, आज अपना CA Final FR का पेपर हो गया, मेरी टेंशन ख़त्म। और आज का जो पेपर था, अगर मैं इक्का दुक्का क्वेश्चंस को छोड़ दूं, cut copy paste ditto question पूछे गए हैं। कहाँ से? स्टडी मटेरियल से, आरटीपी से और एमटीपी से, जो हमने आपको करवाए हुए हैं। मैं तो कराता ही स्टडी मैट, आरटीपी और एमटीपी हूँ बच्चे। और इस पूरे पेपर के अंदर एक भी क्वेश्चन हमारा डिस्प्यूटेड नहीं आया, जिसपे कि आपको पता ही है, हाँ कोई दस बारह क्वेश्चन है जिसमें हमारा स्टडी मैट के साथ डिफरेंट ओपिनियन है, जो हम इतने बड़े सिलेबस में हम डिस्कस करते हैं। कोई डिस्प्यूटेड क्वेश्चन नहीं है और सारा पेपर सिंपल है। और अगर कोई स्टूडेंट इस पेपर में भी कंप्लेंट कर रहा है ना कि सर मेरा पेपर अच्छा नहीं गया या मुझे आता नहीं था, सर देखो उसका मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मैं तो आपको हर क्वेश्चन का सोर्स बता सकता हूँ कि ये क्वेश्चन हमारी बुक में कौन सा क्वेश्चन नंबर है, ये कौन सी आरटीपी का है, कौन से एमटीपी का है। हमने तो आपको सर करवाया हुआ है। कम से कम मेरी आज ड्यूटी ख़त्म होती है, जिन बच्चों के पेपर हो गए उनके ग्रुप निकल जाएंगे और मुझे लगता है अच्छे नंबर आएंगे, क्योंकि जब सारे क्वेश्चन किए हुए हैं तो नंबर तो आने चाहिए बच्चे के। एग्जाम्पशन कोई बड़ी बात नहीं है इस पेपर के अंदर, ये मुझे लगता है। शायद आपको लग रहा हो जिंदल सर एम बोल रहे हैं, लेकिन नहीं, जो बच्चे पढ़ के गए होंगे उनको पता है डिट्टो क्वेश्चन आए हैं। और जो इक्का दुक्का क्वेश्चन जो डिट्टो नहीं है वो नॉलेज से सॉल्व हो सकते थे और कॉन्सेप्ट आपके पास है, वो भी मैं आपको चेक कराऊंगा। मैं खुश इस बात के लिए हूँ कि पेपर हो गया और मेरी जिम्मेदारी ख़त्म। पेपर हो गए, मेरी जिम्मेदारी ख़त्म, राइट। आप भी फ्री हो गए और आज मैं भी फ्री हो गया। तो सीधी सीधी बात बच्चे ये है, इस पेपर में फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के क्वेश्चंस हैं, इंड ए एस एक सौ पंद्रह के क्वेश्चंस हैं, आपके बिजनेस कॉम्बिनेशन के क्वेश्चंस हैं, मैं सारे चेक करा देता हूँ आपको। Cut copy paste ditto question आए हुए हैं सर। मैं अगर इसको शुरू करूँ तो मैं अगर आज इसको शुरू करूँ तो ये सर फर्स्ट क्वेश्चन है, कंपलसरी है, पहला क्वेश्चन कंपलसरी है। ये है फर्स्ट क्वेश्चन का ए पार्ट, कितने नंबर के लिए आया जी? बारह नंबर के लिए। और Star Limited advanced a housing loan to one of its employees, Ind A S one zero nine का क्वेश्चन है सर।
वही जो हम अपने स्टाफ को लोन देते हैं कंसेशनल रेट पे, मार्केट रेट आठ परसेंट दे दिया चार परसेंट पे, तो हमें फेयर वैल्यू निकालनी पड़ती है क्योंकि ऑफ मार्केट टर्म्स का क्वेश्चन है। तो हम क्या करते हैं, हम कैश फ्लोज की लिस्ट बनाते हैं, मार्केट रेट से डिस्काउंट करते हैं, फेयर वैल्यू आ जाती है, बाकी बाकी प्रीपेड मान के अमोर्टाइज करते रहते हैं। सर ये क्वेश्चन कोई नया है हमारे लिए, बताओ। बारह नंबर का क्वेश्चन स्टाफ लोन का पहला क्वेश्चन, बच्चे तो गदगद हो गए होंगे। और अगर मैं आपको इसकी क्वेश्चन की नंबरिंग बताऊं, fifty four, fifty five, fifty seven, ये मैं आपको न्यू रिकॉर्डिंग से बता रहा हूँ। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की मैंने नई रिकॉर्डिंग लॉकडाउन से पहले ही शेयर करी थी मार्च में, है ना, तो मैं न्यू रिकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर हमारी न्यू रिकॉर्डिंग में पड़ा है सर। ये मेरे को बताना नहीं चाहिए फिफ्टी फोर फिफ्टी फाइव, ये तो आपको वैसे ही देखते हो, अच्छा ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है यार, इसमें तो कुछ खास था नहीं। अच्छा जी, इसके बाद हमारे पास है जी बी पार्ट। कितने नंबर का क्वेश्चन है जी? आठ नंबर का क्वेश्चन है, इंड एस थर्टी थ्री में से आया है सर, ई पी एस में से। और ये देख लो, ऑप्शन है कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर है, कन्वर्टिबल डिबेंचर है, मल्टीपल पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स का क्वेश्चन है। डिट्टो क्वेश्चन अपनी बुक में पड़ा है सर, मैंने करवाया हुआ है। कौन सा क्वेश्चन है सर? ये हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है सर, क्लास का किया हुआ क्वेश्चन है, डिट्टो क्वेश्चन। ऐसा हो ही नहीं सकता कि compulsory question question number one बच्चे का रह गया हो। बीस नंबर तो ये पक्के हैं सर, अगर बच्चे ने ध्यान से पेपर अटेम्प्ट किया होगा तो। ऑप्शन है कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर और डिबेंचर्स हैं। अच्छा जी सर, फिर मैं आपको लेके आता हूँ, बीस नंबर का पेपर चेक करा दिया आपको। मैं क्वेश्चन नंबर टू ए पे वापसी करूंगा अभी, ये नॉलेज से सॉल्व करने वाला क्वेश्चन है। मैं ज़रा आपको क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट चेक करवा दूं। Ind A S thirty four I F R, इसमें मैंने आपको ए एस ट्वेंटी फाइव के भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई हुई है और इंड एस थर्टी फोर के क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस कराई हुई है। ये क्वेश्चन कट कॉपी पेस्ट आपके स्टडी मैट से आया सर, और अगर आप मेरी बुक में इसको ढूंढना चाहें क्वेश्चन नंबर टू है sir, cut copy paste second question है सर। ये ए एस ट्वेंटी फाइव वाले क्वेश्चंस की लिस्ट में नहीं मिलेगा आपको क्योंकि वो मैंने प्रैक्टिस के लिए बढ़ा रखे हैं। इंड एस थर्टी फोर वाले क्वेश्चंस की लिस्ट में मिलेगा question number two, cut copy paste, जिसमें कैपिटल गेन का टैक्स रेट अलग दे रखा था। हाँ, ये सारी वर्किंग दे रखी है इसमें।
अच्छा जी sir, Ind A S thirty four question number two, ये क्वेश्चन नंबर टू अपनी बुक में है सर, है स्टडी मैट का ही सब कुछ। इंस्टीट्यूट का माल हमने आपको बेच दिया। थोड़ा सा अनप्रोफेशनल हो जाता हूँ कभी कभी। मुझे बहुत खुशी है सर, पहली बात तो एक साल बाद पेपर हुआ है, नवंबर नाइनटीन और नवंबर ट्वेंटी सर। बच्चों ने पूरी रिसर्च कर डाली, जिसकी ज़रूरत नहीं थी वो भी कर डाली सर। एक एक क्वेरी, एक एक डाउट सर, पिछले एक साल से एक बच्चे ने साठ साठ सत्तर सत्तर क्वेरीज पूछ रखी हैं सर। मैं आज फ्री हो गया। बहुत बड़ा बैच जो स्टूडेंट्स का एक्यूमुलेटेड था मेरे पास, आज निकल गया सर पेपर देके। मैं तो गंगा नहा लिया सर आज। फिर मैं आपको लेके आ रहा हूँ सर क्वेश्चन नंबर थ्री पे। ये कितने नंबर का क्वेश्चन था? छः नंबर का। छब्बीस नंबर का पेपर मैंने आपको चेक करवा दिया है। छब्बीस नंबर का पेपर चेक हो गया सर हमारा। लो जी, क्वेश्चन नंबर थ्री ए कितने नंबर का है जी? आठ नंबर का। इंड एस एक सौ सोलह लीज पे, सेल एंड लीज बैक का क्वेश्चन है सर। कट कॉपी पेस्ट, अगर आप इसको हमारी बुक में ढूंढना चाहें तो क्वेश्चन नंबर बयालीस है सर, ये बयालीसवां क्वेश्चन है, कट कॉपी पेस्ट है, बयालीसवां क्वेश्चन सर है तो स्टडी मैट का ही, और वही क्वेश्चन हमने अपनी बुक्स में डाल रखे हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस सर, मैं आपको बार बार कह रहा हूं मेरी बुक से, मैं तो नंबरिंग चेक करा रहा हूं कि मैंने करवा रखा आपको। Out of course, out of syllabus, out of concepts कुछ भी नहीं है सर। अच्छा जी, इसके बाद है sir three B, three B ये भी आठ नंबर का क्वेश्चन है सर, और ये Ind A S thirty six impairment का क्वेश्चन है सर, ये आपको बुक में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में, इंड एस थर्टी सिक्स में एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में क्वेश्चन नंबर टू बुक में चेक कर सकते हो आप। Question number two sir, cut copy paste ditto. बीस नंबर का पेपर मैंने आपको पहले चेक कराया था, छह नंबर का पेपर बाद में चेक कराया था, छब्बीस, छब्बीस और सोलह, बयालीस नंबर का पेपर हमने चेक कर लिया है, सेम क्वेश्चंस पड़े हैं आपके पास। अच्छा जी, बयालीस बयालीस, फिर मैं आपको आगे लेके चल रहा हूं। ये सी पार्ट है सर इसका चार नंबर का, मैं इस पे वापसी करूंगा अभी, ये नॉलेज के हिसाब से सॉल्व होगा।
लो जी, question number four A, compound financial instrument Ind A S one zero nine. आपको पता है ना, कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के दो टुकड़े करते हैं हम, लायबिलिटी कंपोनेंट, इक्विटी कंपोनेंट। अगर मैं कॉन्सेप्ट के हिसाब से बोलूं तो मैं अगर आपको नंबर नहीं भी बताता क्वेश्चन का तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नहीं, cut copy paste ditto question आया हुआ है। अगर मैं आपको नंबरिंग बताऊं तो M T P number one, question number six B part. मैंने आपको पांच एम टी पी अभी तक प्रोवाइड किए हैं, मैं नंबरिंग लेके चल रहा हूं ना, एम टी पी वन से लेके एम टी पी फाइव तक, एग्जाम तक पांच एम टी पी मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं। तो ये एम टी पी वन है सर हमारा, ये मार्च नाइनटीन वाली सीरीज थी, उसका क्वेश्चन नंबर सिक्स बी है, cut copy paste ditto question दे दिया सर इन्होंने। और अगर मैं इसकी रेफरेंस नहीं भी देता तो भी स्प्लिट ऑफ ही तो करना है, लायबिलिटी कंपोनेंट इक्विटी कंपोनेंट तो निकालना है। कितने नंबर का क्वेश्चन है? छह नंबर का। अड़तालीस नंबर का पेपर चेक हो गया सर। अच्छा जी सर, अड़तालीस नंबर का पेपर हमने चेक कर लिया। लो जी जनाब, segment reporting Ind A S one zero eight segment reporting, ये आपके पास टोटल टर्नओवर है, इसका दस परसेंट आपको चेक करना है, एक लाख अट्ठाईस हजार। ये रिपोर्टेबल है, ये रिपोर्टेबल है, ये दोनों अनरिपोर्टेबल है। और फिर हमें क्वेश्चन कह रहा है जी सेगमेंट सी को ये दिखाना चाहते हैं। मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, मैं तो आपको नंबर नंबर बताता हूं ना। ये लो M T P three question number three A, low ji sir, ditto question, cut copy paste, M T P three में से क्वेश्चन नंबर थ्री ए दे दिया सर इन्होंने आपको, आपके नजर से निकला हुआ क्वेश्चन है ये, कुछ नया नहीं है सर इसमें। आपको सेल्स के बेसिस पे दस परसेंट की कंडीशन लगा के ये बताना है कि कौन कौन से सेगमेंट रिपोर्टेबल सेगमेंट है, रिपोर्टेबल सेगमेंट आइडेंटिफाई करने हैं। और जब रिपोर्टेबल आइडेंटिफाई हो जाएंगे फिर सेवेंटी फाइव परसेंट की कंडीशन चेक कर लेंगे, उसके अकॉर्डिंग देख लेंगे हम। करवाया हुआ क्वेश्चन है सर, ये भी छह नंबर का क्वेश्चन है। मैं डिस्कस थोड़ा ना कर रहा हूं, मैं तो मैं तो बता रहा हूं आपको कि किए हुए हैं। अच्छा जी, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है सर आठ नंबर के लिए।
Ind A S one zero three business combination का ये क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है सर बुक के अंदर। अगर आप बुक खोलेंगे तो Ind A S one zero three में क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, कट कॉपी पेस्ट क्वेश्चन है सर। क्लास में डिस्कस किया हुआ, मैंने हाथ से सॉल्व किया था। नहीं हाँ, क्वेश्चन तो मैं सारे हाथ से सॉल्व करता हूँ। अड़तालीसवां क्वेश्चन है सर। कोई क्वेश्चन आया अभी तक जो हमने, मैं आपको जिसका प्रूफ ना दे पाऊँ? सारे क्वेश्चन सेम है सर। मैं पता क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि CA Final के बच्चों की तसल्ली नहीं होती। मेरे को आया एक मैसेज अभी पांच मिनट पहले, सर ये ये क्वेश्चन आपने नहीं कराया। भैया करवाया हुआ अड़तालीस क्वेश्चन देख तो लो यार, करवाया हुआ यार, प्लीज मेरी जिम्मेदारी खत्म है सर ना, प्लीज मैंने तो करवा रखे हैं सर क्वेश्चन देखो। अच्छा जी, उसके बाद उसके बाद अगर मैं आगे चलता हूँ तो उसके बाद उसके बाद ये सर इंड एस नाइनटीन का क्वेश्चन है, इंड एस नाइनटीन का क्वेश्चन है। शायद आपको याद हो, पहले मैंने आपको ए एस फिफ्टीन समझाया था, फिर इंड एस उन्नीस के प्रावधान जो डिफरेंट है वो कराए थे, फिर ए एस पंद्रह के प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन आपको अलग से करवाए थे, फिर इंड एस उन्नीस के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन कराए थे, कराए थे ना लास्ट वीडियो में। तो जो स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस का वीडियो मैंने आपको दिया था उसमें मैंने टेस्ट your knowledge के क्वेश्चन होमवर्क में दिए थे। मैंने बोला था मेन मेन क्वेश्चन मैंने सारे करा दिए और टेस्ट your knowledge के क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, आप सेल्फ रीड कर लेना। आखिरी के दस मिनट का वीडियो चला के देख सकते हो आप, लास्ट वीडियो आखिरी के दस मिनट में मैं ये बोलता हूँ नजर आऊँगा। मैंने कंफर्म कर लिया है, मैंने देखी है वीडियो अभी कि टेस्ट your knowledge के क्वेश्चन आपको एक बार सेल्फ रीड कर लेने चाहिए। तो ये टेस्ट your knowledge का क्वेश्चन है सर जो होमवर्क में दिया था मैंने, question number five study material का टेस्ट your knowledge का क्वेश्चन नंबर फाइव जो होमवर्क में, अगर होमवर्क वाला क्वेश्चन पेपर में आ रहा है तो इसका मतलब पक्की बात है मेन क्वेश्चंस में हमने चीजें डिस्कस कर रखी होंगी, नहीं तो होमवर्क कैसे दे सकता हूं मैं आपको। सेम क्वेश्चन है sir, ditto cut copy paste. अच्छा जी सर, आगे ये क्वेश्चन आया सर इंड एस सेवन में से, और मैंने बोला भी था जब मैं ये क्वेश्चन रिकॉर्ड कर रहा था, ये है आर टी पी मई ट्वेंटी का क्वेश्चन है, question number two consolidated cash flow का क्वेश्चन था। और जब मैं मई ट्वेंटी की आर टी पी करवा रहा था मैंने बोला भी था कि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कर लेना, एग्जाम में एट मार्क्स के लिए आ गया sir. Cut copy paste ditto question है सर।
इंस्टीट्यूट के एग्जामिनर ने कोई नया क्वेश्चन बनाने की मेहनत की नहीं, क्वेश्चन उसने उठाए हैं बस, यहाँ से क्वेश्चन उठाया, वहां से क्वेश्चन उठाया, दे दिया आपको। तभी तो कहता था आपको बार बार कि आर टी पी कर लो, एम टी पी कर लो, आर टी पी एम टी पी। बच्चा पूछता था कितने अटेम्प्ट्स की कर लें सर, मैं बोलता था सारे के सारे आर टी पी में सारे क्वेश्चन सॉल्व नहीं करते, कुछ तो सिमिलर ही होते हैं। तो मैं हमेशा कहता हूँ भैया आर टी पी कर लो, एम टी पी कर लो, आर टी पी कर लो, एम टी पी देख लो आप, कोई एम टी पी का क्वेश्चन है, कोई आर टी पी का क्वेश्चन है। ये क्लास में सॉल्व किया हुआ क्वेश्चन है मेरा, हाथ से सॉल्व किया हुआ क्वेश्चन था कैश फ्लो का ये वाला क्वेश्चन। अच्छा जी, ये इसका सी पार्ट है। Ind A S twenty eight extra questions, question number one. जब आप इंड एएस ट्वेंटी एट की बुक खोलेंगे, क्लास बुक, उसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। First question, cut copy paste ditto, Ind A S twenty eight associate वाला। और जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के वीडियोस हैं ये भी मैंने लॉकडाउन से पहले मार्च में शेयर किए थे सारे बच्चों के साथ। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की फ्रेश रिकॉर्डिंग शेयर करी थी, इंड एएस एक सौ सोलह शेयर किया था और एक्स्ट्रा क्वेश्चन शेयर किए थे टेलीग्राम के ऊपर। ठीक है जी, मैं तो क्वेश्चन की नंबरिंग डिट्टो बाय डिट्टो बता रहा हूं आपको सर, किए हुए क्वेश्चन है। अच्छा जी सर, लो जी stock appreciation Ind A S one zero two, Ind A S one zero two question number two है सर क्लास बुक का। अगर आप क्लास बुक में रेफर करना चाहें तो क्वेश्चन नंबर टू है sir, same to same question sir. Vested immediately का क्वेश्चन है ये, हाँ वेस्ट इमीडिएटली का क्वेश्चन है, वेस्ट इमीडिएटली का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है सर। कितने नंबर का है जी? अगर अभी भी बच्चा ये कहता है सर पेपर पेपर बहुत टफ था सर, पेपर तो देखो लेंदी आता है बेटे, लेंदी तो मैं मानता हूँ, हमेशा मानता हूँ कि सीए स्टूडेंट्स को जो पेपर दिया जाता है वो लेंदी है, लेकिन अगर आप बोले जी पेपर टफ था, टफ तो नहीं था सर बच्चे, जब चीज़ें की हुई होती हैं, हमने इतना टाइम लगा रखा होता है, टफ नहीं मान सकते हम इसको। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर सिक्स ए के बाद है जी मेरे पास, लो जी सर इंड एएस बारह, इंड एस बारह डेफर्ड टैक्स का ये क्वेश्चन शायद आर टी पी में से आया, शायद क्या पक्का ही उसमें से आया, करवाया हुआ है। मई दो हज़ार उन्नीस की आर टी पी और क्वेश्चन नंबर टू मेरे हाथ से सॉल्व किया हुआ क्वेश्चन है। ये वही तो क्वेश्चन है जिसमें सब्सिडरी आपकी टैक्स सब्सिडरी ने लॉस इनकर किया था, सब्सिडरी ने लॉस इनकर किया और कंसोलिडेशन के टाइम पे ये बोला जा रहा था कि सब्सिडरी फ्यूचर में प्रॉफिट नहीं कमाएगी, तो जब फ्यूचर में प्रॉफिट कमाएगी नहीं, टैक्सेबल लॉस सेट ऑफ होगा नहीं, तो डी टी ए बनाएंगे क्यों? डी टी ए तो तब बनाते हैं ना जब फ्यूचर में टैक्सेबल इनकम आने की उम्मीद होती है और रिकवरी की उम्मीद होती है। ये वही तो क्वेश्चन है। मई नाइनटीन का आर टी पी का सेकंड क्वेश्चन है सर। सारे वीडियोज आपके पास हैं, सारे नोट्स आपके पास हैं सर, आप चेक कर लेना जब आपका पेपर ख़त्म हो जाए। और मेरी बात समझ रहे हो आप, जब पेपर ख़त्म हो जाए क्रॉस चेक करना चाहो कर सकते हो तब आप। ये जितनी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ, ये वीडियो मैं रिमूव नहीं करूँगा, ये पड़ी रहेगी टेलीग्राम पे। अच्छा जी सर, अच्छा जी, अच्छा जी सर। उसके बाद ये तो सी एस आर का क्वेश्चन है। हर आर टी पी में यही क्वेश्चन, हर आर टी पी में यही क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू है सर ये हमारी बुक के अंदर। और ये सर एक ही क्वेश्चन आता है हर बार आर टी पी में, यही डिट्टो क्वेश्चन, और आपको बताना होता है कि कहाँ से एप्लीकेबिलिटी स्टार्ट होती है सर। क्वेश्चन नंबर टू है सर ये सी एस आर का, अगर आप बुक रेफर करें तो। अच्छा जी सर, अगर मैं इसके इस पार्ट में आता हूँ, अगर मैं इसके डी पार्ट में आता हूँ, हम्म ये इंड एस एक सौ ग्यारह एक्स्ट्रा क्वेश्चंस और क्वेश्चन नंबर सिक्स है सर। इंड एस ट्वेंटी एट का एक्स्ट्रा क्वेश्चन नंबर वन और इंड एस एक सौ ग्यारह का एक्स्ट्रा क्वेश्चन सिक्स, यानी एक्स्ट्रा क्वेश्चन पढ़ने से फायदा मिला हमें, एक्स्ट्रा क्वेश्चन की कवरेज से फायदा मिला, उसी में से देखो क्वेश्चंस पूछे गए। चलिए जी आगे, लो जी सर, अब मैं आपको एक दो क्वेश्चन चेक कराता हूँ जो नॉलेज बेसिस पे करने थे आपने। सारा पेपर मैंने आपको गो थ्रू करा दिया है, मैं आपको एक ऐसा क्वेश्चन चेक कराना चाहता हूँ जो आपको नॉलेज से सॉल्व करना। देखते आप कहोगे नहीं सर ये कुछ था नहीं इसमें, मिलता जुलता क्वेश्चन था एक आर टी पी में, मैंने उसकी रेफरेंस नहीं दी आपको, लेकिन मैं चेक करा देता हूँ।
पाँच मिनट का क्वेश्चन है बेटे ये, ये कोई ज़्यादा टाइम नहीं लेगा क्वेश्चन। अगर आपको लगे मैं आपका टाइम ख़राब कर दूंगा, नहीं, पाँच मिनट का क्वेश्चन है ये। है कितने मार्क्स का? फोर्टीन मार्क्स का। इन डेज एक सौ पंद्रह में से आया बेटे ये, रेवेन्यू फ्रॉम कस्टमर्स है ना। ये देखो इन्होंने ये बोला है कि अगर जीरो से टेन थाउजेंड सेल्स वॉल्यूम रहेगा तो हम नाइन्टी रुपीज़ चार्ज करेंगे। अगर कोई दस हज़ार से लेके पैंतीस हज़ार यूनिट्स हमसे खरीदेगा हम अस्सी रुपये चार्ज करेंगे। अगर कोई पैंतीस हज़ार से ऊपर यूनिट्स पैंतीस हज़ार यूनिट से ऊपर खरीदेगा तो सत्तर रुपये चार्ज करेंगे। सेल्स वॉल्यूम की रेंज बता दिया आपको और प्राइस बता दिया, और हमें कहते हैं कि आप एक्सपेक्टेड वैल्यू मेथड लगा के हमें ये बताओ कि कितनी सेल्स होनी चाहिए। एक्सपेक्टेड वैल्यू और मोस्ट लाइकली दो तरीके होते हैं हमारे पास। एक्सपेक्टेड वैल्यू में हम क्या करते हैं, प्रोबेबिलिटी फैक्टर लगाते हैं, और मोस्ट लाइकली में येस और नो। तो ये एक्सपेक्टेड वैल्यू है, रेंज दे रखी है आपको कि पंद्रह परसेंट चांस है नौ हज़ार यूनिट्स के, पिचहत्तर परसेंट चांस है अट्ठाईस हज़ार के, दस परसेंट चांस है छत्तीस हज़ार के। तो करना क्या है, पंद्रह परसेंट लेना है नौ हज़ार का, पिचहत्तर परसेंट लेना है अट्ठाईस हज़ार का, और दस परसेंट लेना है छत्तीस हज़ार का। ये एक रेंज आ जाएगी। ये जो रेंज आएगी इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे प्राइस सेट कर लेंगे अपना, जहाँ पे भी ये फॉल करेगा वो प्राइस हम सेलेक्ट कर लेंगे। हो गया क्वेश्चन। ये इसका ए पार्ट था। अच्छा, इसका बी पार्ट क्या कहता है? बी पार्ट कहता है जी आप हमें मोस्ट लाइकली के हिसाब से बताओ, most likely method instead of expected value method, what will be the revenue recognised in the books. तो मोस्ट लाइकली में आपके पास सेवेंटी फाइव परसेंट की परसेंटेज सबसे ज़्यादा है। सेवेंटी फाइव परसेंट कितना, अट्ठाईस हज़ार का। तो इसको बेस बना लो, प्रोबेबिलिटी फैक्टर नहीं लगाना, येस नो लेना होता है। तो सबसे ज़्यादा हाई रेटिंग कहाँ पे है, अट्ठाईस हज़ार पे है। तो अट्ठाईस हज़ार कहाँ फॉल करता है, यहाँ फॉल करता है। ये लो जी अस्सी रुपये का रेट लेके बना दो, येस और नो हो गया आपका। ये नॉलेज से क्वेश्चन सॉल्व करना था, एक में प्रोबेबिलिटी फैक्टर लगा के करना था, एक में मोस्ट लाइकली लगा के करना था। और अगर आपको एंट्रीज पास करनी हो तो customer account debit to sale. ये क्वेश्चन पूछा गया बेटे आपसे, ठीक है जी। अच्छा, ये नॉलेज से सॉल्व करना था आपने। अब इंस्टीट्यूट कम से कम कोई एक या दो क्वेश्चन तो देगा ना आपको जो नॉलेज से सॉल्व करने पड़ेंगे। सारे क्वेश्चन तो डिट्टो आ गए आपके, कट कॉपी पेस्ट आ गए।
और अगर किसी बच्चे ने इसको ऑप्शन में छोड़ दिया होगा तो फिर तो सारा पेपर ही सेम है, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन नंबर टू का ए पार्ट है, बाकी सारे क्वेश्चन तो सेम है। ये एक क्वेश्चन ये ऑप्शन में निकल गया होगा किसी बच्चे ने, पर मुझे लगता नहीं कि बच्चे ने छोड़ा होगा, क्योंकि ये सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल। अच्छा, और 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 ये पेपर है सर आपका, ये आप देख लेना। मैं आज अपना फ्री हो गया सर, मैं तो फ्री हूँ आज, मैं आपको बताऊँ। और मेरी बहुत बड़ी टेंशन उतर गई। मुझे ये लगता था कि यार पेपर एक साल हो गया हुआ नहीं, और इंस्टीट्यूट कोई पंगा ना खड़ा कर दे, कहीं से क्वेश्चन उठा उठा के बच्चे को परेशान कर दे कहीं, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। पेपर सर लेवल पे था। और मैं कह तो रहा हूँ कि ये क्वेश्चन नंबर यहाँ से आया, यहाँ से आया, यहाँ से आया, लेकिन अटैम्प्ट तो उसी ने किया होगा जो पढ़ के गया होगा। जिस बच्चे ने सारे एफ आर की प्रैक्टिस कर रखी होगी उस बच्चे को बिल्कुल टेंशन नहीं हुई होगी। और मैं ये बात कई बार बोल चुका हूँ कि जब सिलेबस चेंज होता है तो स्टार्टिंग के जो पाँच सात पेपर होते हैं ना, वो बच्चे कभी प्रॉब्लम में फंसते नहीं है, क्योंकि इंस्टीट्यूट के पास क्या है ना, सिलेबस जब चेंज होता है तो इंस्टीट्यूट के पास भी स्कोप कम है। अभी जब पेपर्स की हिस्ट्री हो जाएगी, दस पंद्रह बीस पेपर हो जाएंगे, तो नंबर ऑफ क्वेश्चन इकट्ठे होते जाते हैं, फिर फिर टफ होता जाता है मामला। C A final old course में क्या था, इतने सारे पेपर्स का बैकग्राउंड था, इतने सारे आर टी पीस का था, तो इंस्टीट्यूट कहीं से भी पेपर बना देता बना सकता था। न्यू सिलेबस में अभी इनके पास मटेरियल लिमिटेड है, लेकिन पांच सात पेपर जब और हो जाएंगे तब इनके पास नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत सारे हो जाएंगे, तब ये पूछेंगे क्वेश्चन घुमा घुमा के। तो अभी तो सर आने वाले दो तीन अटेम्प्ट तक भी पेपर का लेवल यही रहेगा, पीछे भी यही पेपर का लेवल रहा है, पेपर का लेवल इतना ही है। और अभी ये शायद स्टडी मटेरियल नया निकालने वाले हैं, मेरी बात हुई थी इनसे, पंद्रह नवंबर के बाद ये बोल रहे थे नया स्टडी मैट आएगा। तो देखो स्टडी मैट में क्वेश्चंस तो ऐड नहीं होंगे, I hope कि कुछ गलतियां ये सुधारेंगे अपनी, जिन गलतियों को लेके मतलब थोड़ा बहुत डिस्प्यूट रहता है अपना, क्योंकि इन्होंने मेल्स में तो बोला था मुझे कि हम गलतियां अपनी रेक्टिफाई करेंगे, तो देखो मैं वो मिस्टेक्स ठीक हो जाएं तो बहुत बढ़िया है। कुछ बच्चों को तो हमने बोला क्वेरीज में कि भैया ये मिस्टेक है यार, छोड़ो पर इसको क्यों पूछते हो आप, तो कुछ बच्चे मानते हैं, कुछ बच्चे नहीं मानते। वो सर जब स्टडी में ठीक हो जाएगा तब सब मान जाएंगे, right. Thank you very much, best of luck. अगले पेपर की तैयारी मन लगा के करो और ये पेपर आपका अच्छा गया होगा, I hope. God bless you.